नमस्कार, मैं मानिक गुप्ता Suragilal news channel से और जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आज इंडियन आर्मी डे है। जी हाँ, आखिर हम क्यों मनाते हैं इंडियन आर्मी डे और वो कौन-कौन सी बातें हैं जो हमें नहीं पता चल पाती हैं और जंग के दौरान एक सोल्जर को, एक कैप्टन को, पूरी बटालियन को फेस करनी पड़ती हैं। आज उसी चीज़ के लिए हम जुड़े हैं और हमारे साथ आज जो बातचीत करने जा रहे हैं उनका नाम है कैप्टन गब्बर सिंह, जो काशीपुर के रहने वाले हैं और आर्मी से कैप्टन की पोस्ट के साथ रिटायर्ड हुए।
धन्यवाद आपको। पहले तो मैं ये बताऊंगा आपको कि भाई पहली बात तो है कि आर्मी डे हमारी जो थल सेना है, ये आर्मी डे हमारी तब से मनाया जाता है जब हमारा पहले जो हमारे field marshal general K M Cariappa थे, उन्होंने सेना अध्यक्ष बने थे पंद्रह जनवरी उन्नीस सौ पचास को। उसके बाद उसी के उन्हों के उन्होंने जब से थल सेना की कमांड संभाली है, तब से सेना हमारी आर्मी डे मनाती है और ये हर साल पंद्रह जनवरी को मनाई जाती है। और इसी तरह से ये आर्मी डे जो हमारी तीन सेनाएं हैं, चाहे आर्मी है, नेवी है और एयरफोर्स है, तो तीनों सेनाएं अलग-अलग दिन अपना डे मनाती है। लेकिन आज चूँकि हमारा आर्मी डे है और आर्मी डे होने के नाते मैं आर्मी के बारे में आपसे जो बातें शेयर करना चाह रहा हूँ, जैसे आपने मुझे प्रश्न किया, पूछा है कि भाई आप आर्मी में रहते हुए किस प्रकार से आप फील्ड में रहते हैं और पीस में रहते हैं और सेन सेवानिवृत्ति के बाद आप जो आते हैं तो आप जो हमारी आकांक्षाएं हैं वो कैसी है और किस तरह है। जहाँ तक ये मेरा मानना है कि आर्मी के अंदर जो बहुत पहले की बात मैं कर रहा हूँ, क्योंकि मैं उन्नीस सौ पैंसठ से आर्मी में हूँ, था और उसके बाद उन्नीस सौ छियानवे में सेना से रिटायर हुआ हूँ। तो मैंने एक सिपाही से, जवान से नौकरी शुरू की और एक कैप्टन अधिकारी के रूप में सेवानिवृत्त हुआ हूँ। तो मुझे एक जवान से लेकर एक अधिकारी तक के सारी जो समस्याएं हैं, जो सुविधाएं हैं, जो कुछ मिलनी चाहिए, वो होनी चाहिए, वो सब मुझे अच्छी तरह से ज्ञात है। लेकिन इस बारे में ज़रूर बताऊंगा, क्योंकि हमारे देश के लिए समस्या का जो शब्द है वो हमारी जो सरकार है हम सरकार को दोषी नहीं ठहरा सकते हैं कि समस्या सरकार की वजह से हमें खड़ी हो रही है, क्योंकि हमारा देश पहले आज़ाद हुआ, किस तरह की परिस्थितियाँ थी उस समय। चूँकि मेरे पिताजी स्वतंत्रता सेनानी थे, आज़ाद हिंद फौज में थे और वो भी एक इन्फेंट्री के सोल्जर थे। आज़ाद हिंद फौज में रहते हुए उस समय उनकी क्या स्थिति थी, वो तो बहुत ही हालात ख़राब थी, लेकिन उनके अंदर एक जज्बा था कि हमें देश की सेवा करनी है, चाहे हमें तनख्वाह मिले या चाहे हमें हमें सुविधा मिले या न मिले। उसके बाद भी जब आज़ाद, हमारा देश आज़ाद हुआ तो उसके बाद भी हमारे सेना में ये जज्बा था कि हमें कोई सुविधा मिले न मिले, हमें देश की सेवा करनी है। लेकिन जो आज की स्थिति है, आज की स्थिति ये हो गई है कि हर आदमी चाहता है हमें सुविधाएँ मिले, लेकिन जैसे हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी कहते हैं कि अपने जो कर्तव्य है, कर्तव्य के साथ साथ जो आपको सुविधाएँ चाहिए उसके साथ साथ अपने कर्तव्य को भी नहीं भूलना चाहिए। और हमको ये देखना चाहिए कि हम किस देश के अंदर हैं। हम एक भारत देश के अंदर हैं, हमारी आर्थिक मजबूती पहले नहीं थी। हमें याद है, जैसे आपने प्रश्न किया कि आप फील्ड में रहते हो, कि हम जब पैंसठ की लड़ाई लड़े थे, बासठ की लड़ाई लड़े थे, उस समय हमारी सेनाएँ कितनी हमारी सेनाओं के लिए सुविधाएँ बिल्कुल नहीं थी, जिस कारण कि बासठ की लड़ाई में हमें आ, मतलब इतनी सफलता नहीं मिली जितनी मिलनी चाहिए थी। और पैंसठ की लड़ाई में हमें और अच्छी हमको हथियार दिए गए, हमारी सेना को मजबूत किया गया, हमें सुविधा मिली और उसका नतीजा सारे देश ने देखा कि हमने पैंसठ के युद्ध को जीता है। उसके बाद इकहत्तर के युद्ध में, जिसमें कि मैं स्वयं था और मैं पंजाब बॉर्डर से आगे निकला था, मैं एक मैकेनाइज इन्फेंट्री का हिस्सा बन के लड़ा था और फोर्टी थ्री लॉरी इन्फेंट्री ब्रिगेड में के तहत हम एक फर्स्ट आर्मर डिवीज़न के नीचे काम लड़ाई के लिए हम आगे बढ़े थे और हमारा इरादा था कि हम वहाँ पर लाहौर को हमने नाश्ता करना था, हम लाहौर अपने टैंक लेके जाने वाले थे, लेकिन रास्ते में ही हमें ब्रेकआउट का सॉरी रास्ते में हमें सीज फायर का आदेश मिल गया, जिससे कि हम पाकिस्तान के बीच तक ही पहुँच पाए और आगे नहीं पहुँच पाए। लेकिन उस समय की जो जहाँ तक आप सुविधा समस्याओं की बात कर रहे हैं, तो उसमें हमने ये देखा, देखिए जब हम पाकिस्तान की लड़ाई के लिए गए थे तो बॉर्डर के पास ही जो हमारे फील्ड मार्शल मानिक शाह थे वो हमको मिले थे पूरा डिवीज़न का उन्हें एक दरबार किस्म का लिया था और उस समय इतनी हमारे देश की स्थिति नाजुक थी आर्थिक व्यवस्था में या हमारे सैनिकों को सुविधा देने में कि हमारे पास दो दो गर्म कमीजें नहीं थी। इस दिसंबर के महीने में उस समय लड़ाई हुई थी। फौज हमारी हालाँकि काफ़ी छः महीने पहले से अलर्ट हो गई थी, मोबिलाइज हो गई थी, लेकिन हमारे पास दो कमीजें भी गर्म कमीज नहीं थी। और जनरल साहब ने, जो हमारे चीफ साहब थे, उन्होंने जब आगे से पूछा, बताइए आप पूरी डिवीज़न में कितनी आदमियों के पास कमीजें नहीं हैं, कितने आदमी के पास कमीज नहीं है दो? तो कई आदमी ने बीच में हाथ खड़े कर दिए कि हमारे पास दो कमीज नहीं है। कितने के पास कोट नहीं है गर्म लड़ने के लिए, कई आदमी ने हाथ खड़े कर दिए कि हमारे पास कोट नहीं है। तो उन्होंने एक बात बताई जो कि आज के ज़माने में शायद ही किसी अधिकारी को पता होगा कि उन्होंने कहा कि देखिए, जब गाँव में हम किसी बारात में जाते हैं तो बारात भी जो बाराती सभी तो गाँव जावले जाते नहीं हैं, लेकिन गाँव में जब हम बाराती जाते हैं तो सभी के पास कोट पैंट तो होता नहीं था। तो उस समय बोला हम बगल वाले से कोट मांग लेते, भाई हम बारात के लिए अपना कोट दे दे और हम बारात से वापस आने के बाद तुम्हें कोट वापस कर देंगे। और ऐसा होता भी था। और उसी हालत में उन्होंने कहा भाई आप जो हमारी फौज आगे लड़ रही है, जिसको आगे का टास्क मिल रहा है, आप पीछे वाले कृपया उनको अपना गर्म कमीज या गर्म कोट दें। और जब वो लड़ाई वहाँ पर डिफेंस लेके पीछे आ जाते, पीछे वालों को आगे लड़ने का मौका मिलेगा, वो उस कोट और उस कमीज को लेके आगे बढ़े। इस तरह से अभी ये समय हम कोशिश कर रहे हैं सरकार से कि हमें पूरी सुविधाएँ मिले, पूरी संरक्षा मिले और हिफाजत मिले ताकि हम लड़ें। लेकिन अभी ये चीज़ें पूरी करने का समय नहीं है। अभी हमने देश को देना है, देश हमें मांग रहा है, हमें देश को देना है। और जब हम लड़ाई जीत जाएँगे तो हम देश से जो मांगेंगे वो देश हमें देगा। तो इस तरह से हमारे, हम ये नहीं बोलते हमारे पास सुविधाएँ नहीं है। हाँ, ये ज़रूर है कि जैसे हम लोग फील्ड में रहते हैं, बर्फ़ वाले इलाके में रहते हैं, राजस्थान वाले बॉर्डर पर रहते हैं, या जम्मू कश्मीर वाले पठारी जगह है जहाँ पर पहाड़ भी है, कुछ पठार सा भी है, वहाँ पर रहते हैं, जंगल वाले इलाके में रहते हैं, पानी में रहते हैं। तो इस तरह की वहाँ पर सुविधाएँ जैसे जैसे हमारा देश इसको वो कर रहा है, इम्प्लीमेंट कर रहा है, जैसे जैसे हमारा देश देख रहा है, उनके पास आर्थिक स्थिति अच्छी हो रही है, तो हमारे पास उस किस्म की सुविधाएँ आ रही हैं, उस तरह से बैंकरें बन रही हैं, उस तरह से कपड़े और जवानों की पहनने और खाने की सुविधाएँ बढ़ रही हैं, उस तरह के हथियार आ रहे हैं और उस तरह के नए नए टेक्नोलॉजी वाले आज के तारीख में एयरक्राफ्ट आ रहे हैं। तो या आर्टिलरी की तोपें आ रही है, टैंक्स आ रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। क्यों कि मैं अभी अपनी रेजिमेंट में गया था, पुनर्मिलन समारोह था हमारा, तो मैं गया था। तो आप लगा लो कि जो बी एम पी टू हम उस फौज में देख के गए थे, उसमें रखे गए थे, वो बी एम पी टू भी आज वहाँ पर मेरे पास मिली। जिस बी एम पी का मैं कमांडर था, वही बी एम पी मेरे को आज भी देखने को वहाँ पर मिली। तो ये हमारे सेना का उन्नत मेंटेनेंस है, रख रखाव है। हमारी सेना रख रखाव में सबसे आगे है। और हमारी सेना बड़ी बात, सबसे बड़ी बात जो हमारी सेना की है, हमारी सेना सहूलियत के लिए कम और अपने देश के लिए, अपनी जिम्मेदारी के लिए ज़्यादा मरती है। हमारी सेना का विशेष गुण यह है कि हथियार कैसा भी हो, हमने उस हथियार का इस्तेमाल करना है और उसी हथियार से लड़ना है। हम लोगों के लिए सबसे बड़ी, आपने देखा होगा कि हमारी सेना इतनी लड़ाई लड़ चुकी है, लेकिन बाकी जगह पाकिस्तान भी लड़ाई लड़ा है कि बाकी पेटंट टैंक अमेरिका के आए, इसके आए, वो आए, लेकिन हमारी सेना ने अपने जो पुराने हथियार थे उन्हीं से उनको युद्ध में हर जगह पर मुंह की खानी पड़ी पाकिस्तान को, और उनको पीछे भगा करके और उनका जब ज़मीन भी हमने कब्जा किया, अंदर घुस के उनको मारा है। और आज तो ड्रोन का युग आ गया है। अब तो पुराने ज़माने में घोड़ा गाड़ी थी, भाई घोड़ा गाड़ी में जाता था सामान, घोड़ों में पोस्टों पर जो है वो भेजा जाता था, माल भेजा था। अब मान जाए कि जैसे अभी आप देखो कारगिल वार हुआ, तो हम ये कहते हैं जैसे कारगिल वार हुआ हमारा, तो हमारे पास कैसी सुविधाएं थी और पाकिस्तान बहुत से पहले से वहाँ पर जमावड़ा हो करके बैठा हुआ था, डिफेंस लेकर बैठा, लेकिन एक डिफेंस वाली फौज को <clears throat> हमारी फौज ने पीछे कैसे धकेला और उनको मजबूर किया और उनको मार गिरा करके उनको आगे भेज दिया। जबकि कोई भी मुल्क हमारे देश की सेना इतनी मजबूत है, अगर कहीं पर डिफेंस है, हमारी सेना डिफेंसिव बैठी हुई है, तो हमारी सेना को किसी भी आर्मी, किसी भी देश की आर्मी को हिम्मत नहीं कि हमारी सेना को पीछे धकेल सके। और मैं ये आपको बताना चाहता हूँ कि हमारी सेना, Suragilal News Channel के ज़रिए मैं ये बताना चाहता हूँ कि हमारे देश के सैनिक हर सक्षम आ, उसके लिए हर सक्षम, हर परिस्थिति, हर बिना सुविधाओं के लड़ने के लिए, देश की सीमाओं की रक्षा करने के लिए और देश की जनता के लिए, चाहे वो सीमा का काम हो, चाहे शांति व्यवस्था बनाने का काम हो, चाहे रिटायरमेंट होने के बाद हमारे जैसे जो रिटायरमेंट हो गए हैं, रिटायरमेंट आ गए, आज भी हम प्रोत्साहित ही करते हैं कि देश हमको बहुत कुछ दे रहा है और देश देता रहेगा। हम ये अपने सरकार से और देश से उम्मीद करते हैं और अपने फौजियों से ये करते हैं कि ये देश के लिए बिना सुविधाएँ, बिना कुछ मांग किए हुए अपने जान की बाजी लगा दे। ये जीवन फिर मिले ना मिले, लेकिन देश हमारा जिंदा रहे।
उत्तराखंड की खबरों से जुड़े रहने के लिए आप हमें सभी social media प्लेटफॉर्म्स पर सब्सक्राइब, लाइक और फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद।